हेलो एवरीवन, मैं रुपेश कुमार मिश्रा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज की वीडियो में हम लोग Lnmu में पार्ट थ्री एग्जामिनेशन 2022 के लिए Physics Honours Paper 7 का जो Guess Question है उस पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। पेपर 7 Physics Honours में जो क्वेश्चन मैं यहाँ से बता रहा हूँ 95% यहीं से सारा क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा, इसलिए आप लोग इस सारे क्वेश्चन को तैयार कर लें जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन के लिए बगल वाले बेल आइकन को दबा लें ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशन का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए हम लोग प्रारंभ करते हैं और देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चन है जो हमें तैयार करके जाना है परीक्षा में। देखिए, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आपका 5 मार्क्स का पूछा जाता है, एक क्वेश्चन रहेगा, टोटल आपका 20 मार्क्स का आएगा शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, ओके। और पेपर 7 जो होता है हमारा फिजिक्स ऑनर्स का, वो होता है हमारा 100 मार्क्स का थर्ड ईयर में। आप लोगों को पूरा सिलेबस तो I think पता ही होगा, मैंने सिलेबस के बारे में इससे पहले वाले वीडियोज़ में बता दिया है। तो पेपर 7 के, अ, जो छात्र हैं जिनका कमेंट आया था, तो वो लोग इसे नोट करके इस सारे क्वेश्चन को ज़रूर तैयार करके ही जाएंगे। किसी भी क्वेश्चन को आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि ये सारा क्वेश्चन एक तरह से जो है सो छांट छांट के दिया गया है कि कहीं से छूटे ना, right. Give the outlines of vector atom model is the first question, short question से। उसके बाद एक है हमारा explain the term, explain the term, the term Bohr magneton, Bohr magneton, explain the term Bohr magneton and gyromagnetic ratio. This is my second question, gyromagnetic ratio. वैसे तो सिलेबस बहुत ज़्यादा वास्ट नहीं है Lnmu का, बट फिर भी आपको जो मैं बता रहा हूँ वो आप तैयार कर लोगे, अदरवाइज आपको तो मालूम होगा ही क्या क्या हमें पढ़ के जाना है। Third is what is Raman effect, what is Raman, Raman effect. उसके बाद है हमारा explain its importance, explain its importance, क्या लिखें इम्पोर्टेंस। चौथे क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। चौथा क्वेश्चन हमारा है जो important application of laser, some important application of laser, applications, applications of, of लिखें लेज़र। चार क्वेश्चन हमारा हो चुका है, पांच। आपको छः क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा जिसमें से आपको चार का जवाब देना है। 5 मल्टीप्लाई 4 इक्वल्स टू 20 मार्क्स, और लॉन्ग क्वेश्चन आपका एक आएगा 20 मार्क्स का पर क्वेश्चन। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा different types of molecular spectra, different, uh, types of, types, uh, of molecular, molecular spectra. ये हमारा हो गया पांचवा क्वेश्चन और छः क्वेश्चन हो गया। सिक्स में हमारा हो जाएगा phenomenon of population inversion, phenomenon, phenomenon of population inversion, population inversion, inversion and optical, optical pumping. बस ये छः क्वेश्चन आपका हो गया शॉर्ट से। यहाँ पे मैं थोड़ा जगह एडजस्ट कर लूँ, इसको आप लोग नोट कर लो। उसके बाद हमारा आएगा लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, आ, ये रहा long type question, long type questions. और लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस आपका कितना का रहेगा, ये रहेगा हर सेक्शन से आपको दो क्वेश्चन बनाना है। ये मैं ग्रुप ए बता रहा हूँ, है ना। तो ग्रुप ए से आपको ट्वेंटी मल्टीप्लाई टू, चार क्वेश्चन में से दो बनाना रहेगा, जो पर क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स का होगा, तो दो question equals to forty marks. इसमें जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है what is meant by thermionic emission. तो मैं यहाँ पे लिख दूँ what is, what is meant by thermionic emission, thermionic emission, emission of electron from a metallic surface when it is heated in a sufficient temperature in vacuum. Mm, derive Richardson Dushman, derive, derive Richardson Dushman, uh, Dushman equation and give its experimental support, and give its experimental, experimental support. ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन लॉन्ग से। सेकेंड में है outline the theory of Paschen Back effect, outline the theory of Paschen Back effect, Paschen Back effect, right, and discuss Paschen Back, uh, part pattern of 2p2s transition, and discuss Paschen, सीधे मैं लिख देता हूँ two P two S transition, समझ आ जाएगा एग्जाम में जो क्वेश्चन रहेगा उससे two P two S transition. Third question की तरफ बढ़े तो वो है derive Pauli, define Pauli exclusion principle, define Pauli's exclusion, exclusion principle, define Pauli's exclusion principle and explain its physical significance, और इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस, ये सब लॉन्ग क्वेश्चन में आएगा, फिजिकल सिग्निफिकेंस। क्लियर। चलिए चौथे क्वेश्चन की तरफ बढ़े हम। तो चौथा जो क्वेश्चन है, describe main features of alkali spectra, main features of alkali spectra. आपको इस चार क्वेश्चन में से एक, दो, तीन, चार, इस चार में से आपको दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही मिलेगा, दो ही आपको बनाना है और ये चारों आपको जो है तैयार करके जाना है। अगर आप पूरा तैयार कर लेते हो तो और अच्छी बात है, अदरवाइज यहाँ से दो आपको मैच कर जाएगा, निश्चिंत रहे ग्रुप ए से। उसके बाद हम लोग ग्रुप बी की तरफ बढ़ते हैं। ग्रुप बी, एक सेकेंड, एक सेकेंड, ग्रुप बी की तरफ, हाँ यहाँ मैं लिख दूँ group B, physics honours group B. Group B में सबसे पहला क्वेश्चन है जो rotational energy level of a diatomic molecule, obtain, obtain expression for, obtain expression for rotational energy levels of diatomic molecules, है ना। Considering it as a rigid rotator, considering it as a rigid rotator, discuss relevant selection rule. ये टेल में क्वेश्चन पूछ सकता है, डिस्कस रेलिवेंट सिलेक्शन रूल, ये पार्ट हो सकता है आपका टेल में जुड़ा हो। सेकंड है क्वेश्चन हमारा, what are Einstein coefficient, what are Einstein, वही ए बी कोफिशिएंट वही है, A and B coefficient, A and B coefficient, और establish relation between them. Actually physics honours paper 7 के ग्रुप बी में बहुत ही कम क्वेश्चंस हैं सिलेबस में, इसी कारण से आपका जो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस रहता है वो रिपीटेड रहता है क्वेश्चन बैंक से। तो आपका ये क्वेश्चन 18 या 17 में पूछा गया है, तो इसी को आपको पढ़ना है, which is the most important. तो, uh, establish relation between them.
Relation between them. Third question ये है, what do you mean by laser rate equation. देखिए एक वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रा है, वो भी पढ़ लीजिए क्योंकि बहुत ज़्यादा तो क्वेश्चन इस ग्रुप में है नहीं। तो आप वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रा और रोटेशनल स्पेक्ट्रा में से कोई एक क्वेश्चन पूछेगा, या तो दोनों भी पूछा जा सकता है, कुछ कुछ सिनारियों में दोनों भी पूछे जाते हैं, लेकिन आप एक्सपेक्ट करो कि इस बार एक ही क्वेश्चन कोई आएगा, या तो ये रोटेशनल आएगा, मतलब प्योर रोटेशनल स्पेक्ट्रा हम इसी को बोलते हैं। यहाँ पे मैं प्योर लिख देता हूँ, प्योर रोटेशनल स्पेक्ट्रा, और इसको वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रा कहते हैं। एक आपका आएगा लेज़र रेट इक्वेशन लॉन्ग में, what do you mean by laser rate equation, laser rate equation. उसके बाद है using laser rate equation deduce, using laser rate equation deduce, deduce condition for population inversion, condition for population inversion, population inversion in three level, three level laser system, laser system. ये हमारा हो गया चौथा क्वेश्चन। थोड़ा जगह मैं और बना लूँ यहाँ, हाँ, और इसमें आपको एक और क्वेश्चन पढ़ के जाना है यहाँ से, H E N E laser. बस इतना हो गया आपका ग्रुप बी के लिए, और ये लगता है मेरे हिसाब से इनफ है। इसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या तो नोट कर लो, जैसे आपको सुविधा हो। जितना क्वेश्चन आपको बताया गया है कहीं से एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं आएगा, नहीं हंड्रेड परसेंट तो नाइन्टी फाइव परसेंट श्योर है पूरा प्रश्न आपका यहीं से रहने वाला है। पूरा क्वेश्चन आपका यही है, ये आपको तैयार करके जाना है, कोई भी क्वेश्चन आपको स्किप यहाँ से नहीं करना है। मिलेंगे हम लोग इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ बहुत जल्द। आप लोग का जो कमेंट होगा वो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट दे दीजिएगा, आगे आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए उस पर वीडियो बना दिया जाएगा। तब तक के लिए आप सभी छात्र छात्राओं का बहुत बहुत धन्यवाद।